अरविंद केजरीवाल के कैबिनेट मंत्री सत्येंद्र जैन की जमानत याचिका का ईडी ने विरोध किया है। ईडी ने कहा है कि मंत्री सत्येंद्र जैन की रिहाई से जांच प्रभावित होगी। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में सत्येंद्र जैन को 30 मई को गिरफ्तार किया गया था और मंत्री महोदय 12 जून से जेल में बंद है। खबर शुरू करने से पहले आप सभी को नमस्कार। आप देख रहे हैं JANMAT KI PUKAR आर के जायसवाल के साथ। मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में जेल में बंद कैबिनेट मंत्री सत्येंद्र जैन की जमानत याचिका का विरोध करते हुए ईडी ने कहा है कि उनकी रिहाई से आगे की जांच बाधित होगी। ईडी की तरफ से पेश हुए अतिरिक्त solicitor general AASG SB Raju ने न्यायमूर्ति दिनेश कुमार शर्मा की पीठ के समक्ष कहा है कि जैन की जमानत याचिका को खारिज कर दिया जाना चाहिए। अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल ने कहा है कि तिहाड़ जेल से सीसीटीवी फुटेज सामने आए, जिसमें न्यायिक हिरासत में होने के बावजूद भी अपने प्रभाव से सुविधा का लाभ लेते दिखाई दिए। इससे स्पष्ट है कि गवाहों को प्रभावित करने के साथ ही कार्यवाही को विफल कर सकते हैं। राजू ने दावा किया है कि जैन द्वारा prevention of money laundering PMLA की धारा 50 के तहत एक बयान दिया गया है, जो एजेंसी के मामले का भी समर्थन करता है। उन्होंने कहा है कि उनके पास सत्येंद्र जैन के बयान हैं जो बताते हैं कि वह कंपनियों के एक लाभार्थी हैं। उन्होंने कहा है कि संबंधित कंपनियों से जुड़े एक ऑडिटर के बयान में भी मनी लॉन्ड्रिंग की पुष्टि की है। उन्होंने कहा है कि पीएमएलए के तहत यह नहीं कहा जा सकता है कि जमानत नियम है और जेल अपवाद है। जब कोई लोक सेवक आर्थिक अपराध करता है तो इससे जनता का विश्वास कम होने के साथ समाज पर इसका व्यापक प्रभाव पड़ता है। इतना ही नहीं, आपको बता दें, तिहाड़ जेल में जैन के सह आरोपित वैभव जैन और अंकित जैन को प्रभावित करने के स्पष्ट सबूत हैं। एएसजी राजू ने यह भी कहा है कि जैन जांच में सहयोग नहीं कर रहे हैं। अदालत ने ईडी का पक्ष सुनने के बाद मामले की सुनवाई 21 फरवरी तक के लिए स्थगित कर दी है। आपको बता दें कि वर्ष 2017 में भ्रष्टाचार निरोधक कानून के तहत सीबीआई द्वारा की गई प्राथमिकी के आधार पर ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग का मामला दर्ज कर जैन को 30 मई को गिरफ्तार किया था। जैन 12 जून से जेल में बंद हैं। जमानत देने से इनकार करने के 17 नवंबर 2022 के राउज एवेन्यू कोर्ट के निर्णय को चुनौती देते हुए जैन ने कहा था कि उनके खिलाफ कोई मामला नहीं बनता है। उन्होंने कहा था कि जांच में वह एजेंसी का पूरा सहयोग कर रहे हैं और मामले में आरोप पत्र दाखिल होने के बाद अब उन्हें जेल में रखने की कोई आवश्यकता नहीं है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी और नए खबरों के साथ। नमस्कार।